नमस्कार दोस्तों, एक बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है। punjab के Chief Minister captain Amarinder Singh के द्वारा रेजिग्नेशन दे दिया गया है। ये आप न्यूज देख सकते हैं, Amarinder Singh submits resignation as Punjab chief minister. Already आपने देखा होगा पिछले काफी समय से जो उनके पार्टी के अंदर navjot singh sidhu जी हैं और इनके बीच में जो पूरा रिलेशन था वो अच्छा नहीं था। ऑलरेडी काफी ज्यादा इनफाइटिंग देखने को मिल रही थी। तो फाइनली यहां पर हम देखने की समझने की कोशिश करेंगे कि क्या क्या हुआ है, किस वजह से यहां पर जो amrinder singh है उनको जाना पड़ा और आगे क्या हो सकता है। काफी कुछ जानने को है, चलिए आगे बढ़ते हैं। लेकिन उसके पहले अगर आप यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं और वहां पर जाकर जितने भी कोर्सेज हैं उसको काफी कम दाम पर अवेल कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए आज की ही बात है, सैटरडे को यहां पर सुबह से किसी ना किसी प्रकार की खबर आ रही थी punjab से, और फाइनली यहां पर यह खबर आया कि जो लेजिस्लेचर पार्टी की मीटिंग है उसको बुलाया गया है। मतलब कि punjab के अंदर जो कांग्रेस पार्टी है उसके अंदर आपको पता होगा कांग्रेस को करीब 80 सीट मिला था जो पिछला इलेक्शन हुआ था। तो ये 80 लोगों का जो टीम है उसकी मीटिंग बुलाई गई थी। इसको लेकर बताया जा रहा है कि जो amrinder singh थे वो खुश नहीं थे। तो फाइनली यहां पर उन्होंने कोई बातचीत की और अपना जो रेजिग्नेशन है वो गवर्नर को सौंप दिया। ये आप देख पाएंगे उनके जो बेटे हैं उन्होंने इसके बारे में सबसे पहले जानकारी दी, my father submitting his resignation to he the governor Sahib of Punjab. और यहां पर जो amrinder singh जी हैं जब वो बाहर निकले और राजभवन के बाहर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बोला कि ही फेल्ट ह्यूमिलिएटेड, मतलब कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा उनको पीड़ा थी। और उन्होंने ये बताया कि आज मैंने कांग्रेस के जो प्रेसिडेंट हैं सोनिया गांधी उनसे बातचीत की और कहा कि मैं यहां पर रेजिग्नेशन देना चाहता हूं। तो ये सारी चीजों को देखते हुए उन्होंने ये भी कहा कि ये तीसरी बार ऐसा हो रहा है कि जो एमएलएस की मीटिंग है वो बुलाई गई है और पहले से उनको कुछ ना कुछ अंदेशा हो गया था कि इस मीटिंग के अंदर उनके खिलाफ कोई प्रस्ताव लाया जा सकता है, जो भी हो सकता है। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि दो तरह के वर्जन्स देखने को मिल रहे हैं। देखिए एक वर्जन ये बोला गया कि सोनिया गांधी ने उनको सुबह कॉल किया और ये कहा कि जो पार्टी की विश है, जो ज्यादातर एमएलए चाहते हैं कि वो क्विट कर दें as a Punjab chief minister, तो एक ये एक ये वर्जन आ रहा है जिसकी वजह से उन्होंने रेजिग्नेशन दे दिया। दूसरा वर्जन ये कहा जा रहा है कि जो खुद amrinder singh ने जी ने बोला है कि मैं यहां पर पार्टी क्विट कर रहा हूं, उन्होंने खुद कॉल कर कर ये कहा और, और इसी की वजह से उन्होंने ये पद छोड़ दिया है। तो दोनों वर्जन देखने को मिल रहा है। अब एग्जैक्टली क्या है वो तो अब कांग्रेस पार्टी बता पाएगी। लेकिन यहां पर एक और सबसे बड़ा प्रश्न आ रहा है, क्योंकि आप देखिए जो उनके द्वारा शब्द का इस्तेमाल किया गया है कि ही फेल्ट ह्यूमिलिएटेड, तो इससे क्या वो कांग्रेस पार्टी भी छोड़ सकते हैं? देखिए अभी के लिए तो यही बोला गया है उनके द्वारा कि मेरा कोई प्लान तो नहीं है कांग्रेस पार्टी छोड़ने का, लेकिन उन्होंने ये कहा कि future politics is always an option, कि फ्यूचर में क्या होगा मुझे खुद नहीं पता, जो भी डिसीजन होगा वो मैं अपने लॉयलिस्ट के साथ डिस्कशन करके आपको बताऊंगा। तो ये जितना भी कुछ हुआ एक प्रकार से जो आगे आने वाला इलेक्शन है, क्योंकि आपको समझना है कि अगले 5 से 6 महीने के अंदर punjab के अंदर इलेक्शन होने वाला है और punjab एक ऐसा जगह था जहां पर कांग्रेस पार्टी फील कर पा रही थी कि वो वहां पर कॉन्फिडेंटली जीत पाएगी। तो इसकी वजह से क्या कोई प्रॉब्लम आ सकता है, नहीं आ सकता है, वो समय बताएगा। लेकिन डेफिनेट सी बात है कि एक बड़ा झटका कांग्रेस को punjab के अंदर दिखता हुआ मिल रहा है। लेकिन इन सबके बीच में हमारे लिए जरूरी है जानना कि क्या हुआ होगा, कौन कौन से वो कारण थे जिसकी वजह से कई सारे जो एमएलएज हैं वो नाराज बताए जा रहे हैं, कौन सी ऐसी चीजें हैं जिसकी वजह से ये चीज हमें देखने को मिल रही है। सबसे पहला बताया जा रहा है कि कई सारे मामले में यहां पर इन एक्शन लिया गया, मतलब कि कोई एक्शन जो लेना था कई सारी चीजों में वो चीफ मिनिस्टर नहीं ले रहे थे। देखिए एक सबसे बड़ा केस है वो ड्रग मेनेस का। जब 2017 में इलेक्शन हुआ था तो इस प्रॉमिस पर कांग्रेस पार्टी जीत कर आई थी कि यहां पर जो ड्रग मेनेस है जो पिछला बादल सरकार चला रही थी वो सही से उसको हैंडल नहीं कर पाए, तो यहां पर हम उसको सुधारने की कोशिश करेंगे। तो इसको लेकर कोई बहुत बड़ा अभी तक कदम नहीं उठाया गया है। दूसरा एक और बहुत बड़ा केस था सैक्रिलेज केस। बेसिकली 2015 का कुछ ऐसा केस था जो सिख धर्म के अंदर जो सबसे बड़ा रिलीजियस बुक है गुरु ग्रंथ साहिब, आपको पता होगा, उससे रिलेटेड कुछ चोरी वगैरह हो गया था, कुछ चीजें चल रही थी, उसी से रिलेटेड पूरा केस हुआ, जिसको लेकर जो लोगों को सजा मिलनी चाहिए थी इसके लिए वो सजा यहां पर amarinder singh सरकार नहीं दिला पाई। और इसी को लेकर जो navjot singh sidhu हैं उन्होंने भी स्लैम किया था amarinder singh को कि जिस तरह से मिस हैंडल किया गया है पूरा इन्वेस्टिगेशन वो सही नहीं है। इनफैक्ट यहां पर यह भी बताया जा रहा था कि 2017 के जो कमीशन वगैरह की रिपोर्ट आई थी उसमें यहां पर बादल के ऊपर जो आरोप है वो लगाए जा रहे थे कि डेरा सच्चा सौदा वालों को वो बचाने की कोशिश कर रहे हैं। तो एक प्रकार से जो सजा मिलनी चाहिए थी कुछ लोगों को वो नहीं दिला पाए amarinder singh, और एक प्रकार से सॉफ्ट कहा जा रहा था कि बादल के ऊपर ये सॉफ्ट रह रहे हैं, तो इसकी वजह से बहुत लोगों में नाराजगी थी, खुद एमएलए के अंदर नाराजगी देखने को मिल रही थी। दूसरा यहां पर एक सबसे बड़ा प्रश्न आ रहा था इनएक्सेसिबिलिटी का। देखिए यहां पर जो कांग्रेस के एमएलएज हैं वो इस बात से नाराज थे कि जो चीफ मिनिस्टर है वो उनसे मिलते नहीं हैं, उनके आसपास कुछ ही लोग जा पाते हैं और जो एमएलएज के कंसर्न्स हैं उनको नहीं सुना जा रहा है। इनफैक्ट ये आरोप पिछला जो टेन्योर था amarinder singh जी का उसके अंदर भी उनके ऊपर लगाए गए थे। और साथ ही साथ यहां पर एक और चीज आपको पता होगी कि जो सेक्रेटरिएट होता है जहां पर सारे काम करते हैं मिनिस्ट्रीज वगैरह, वो वहां पर जाना बंद कर दिए थे। इनफैक्ट उन्होंने जो अपना घर है वो चंडीगढ़ के आउटस्कर्ट्स में जो बाहरी इलाका है वहां पर एक फार्म हाउस में शिफ्ट कर लिया था, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा मिलना जुलना नहीं हो रहा था। और इनफैक्ट यहां पर पहले के जितने चीफ मिनिस्टर आप देखोगे तो एक संगत दर्शन होता था, पब्लिक ऑडियंस के साथ मुलाकात होती थी, कंसर्न सुने जाते थे। जैसे कि पिछले अकाली के जो प्रकाश सिंह बादल हैं या फिर कांग्रेस पार्टी के बेअंत सिंह थे वो मिला करते थे, लेकिन ये यहां पर नहीं हो पा रहा था, जिसकी वजह से लोगों में नाराजगी थी, ये भी बताया गया है। अगला जो कारण बताया जा रहा है वो ये है कि जो गवर्नमेंट है वो ब्यूरोक्रेसी के सहारे ही चल रही थी। कहने का मतलब है कि जो कांग्रेस पार्टी के लेजिस्लेटर्स थे वो लगातार आरोप लगा रहे थे amarinder singh के ऊपर कि जो पूरा गवर्नेंस है punjab के अंदर, वो सब कुछ ब्यूरोक्रेसी पर छोड़ दिया गया है। जो पॉलिटिकल इनिशिएटिव लेना चाहिए था वो नहीं ले पा रहे हैं। जैसे कि 2017 में आते ही यहां पर amrinder singh ने सुरेश कुमार 1983 बैच के आईएएस ऑफिसर को चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी बना दिया। ऑल्दो अगर आप देखोगे तो इनके ऊपर भी पूरा केस वगैरह चल रहा था कि क्वैश कर दिया गया था अपॉइंटमेंट को लेकर, फिर वापस से वो सारी चीजें चल रही थी। लेकिन एक प्रकार से आप कह सकते हो कि चीफ मिनिस्टर सेक्रेटरिएट नहीं जा रहे थे, तो पूरा जो पावर सेंटर है वो आईएएस ऑफिसर के कंधे पर आ गया था और इसको लेकर जो पॉलिटिशियंस हैं वो नाराज थे। इनफैक्ट यहां पर जो बादल्स का क्लाउड था अभी भी वो लगातार बना हुआ था, ऐसा कांग्रेस एमएलए के द्वारा लगातार कंप्लेंट्स आ रहे थे। और फाइनली जो एक सबसे बड़ा कंसर्न होता है किसी भी देश के अंदर या फिर हमारे राज्य के अंदर, वो यह है कि क्या आपके पास नंबर है कि नहीं। मतलब देखो कांग्रेस पार्टी का अगर आप देखोगे यहां पर जो इलेक्शन हुआ था तो 80 सीट, मतलब कि 2/3 मेजॉरिटी आपको देखने को मिलेगी। लेकिन अल्टीमेटली चीफ मिनिस्टर कौन बनता है? ये जो इंडियन नेशनल कांग्रेस से जो पार्टी है, 80 एमएलएज हैं, वही तो अल्टीमेटली डिसाइड करेंगे कि यहां पर आ, किसको चीफ मिनिस्टर बनाना है, वोटिंग वगैरह होती है। तो यहां पर अगर आप नंबर का गेम देखोगे तो ऑलरेडी आपको पता होगा जो navjot singh sidhu हैं आ, वो काफी ज्यादा डिसेंट कर रहे थे, और उसके अलावा भी 3 मिनिस्टर यहां पर आप देख सकते हो उनके नाम, वो भी एक साथ आ गए थे navjot singh sidhu के साथ, और वो चीफ मिनिस्टर के खिलाफ खड़े हुए थे। कई सारे मौके पर यहां पर देखा गया कि जो एमएलएज हैं उन्होंने लेटर लिखा हाई कमांड को, सोनिया गांधी जी को, और उनसे यही गुहार किया कि जो भी कुछ हो रहा है punjab के अंदर सही नहीं है। इसको सुलझाने के लिए अभी कुछ एक, एक महीने पहले, एक दो महीने पहले जुलाई में यहां पर navjot singh sidhu को punjab का चीफ बना दिया गया था, जो punjab की कांग्रेस पार्टी है ना उसका चीफ बना दिया गया था। लेकिन उसके बावजूद भी navjot singh sidhu और amrinder singh साथ काम नहीं कर पा रहे थे और इसी को देखते हुए इन फाइटिंग लगातार बढ़ रही थी। और आखिरी यहां पर आप कह सकते हो कि अभी जस्ट 2-3 दिन पहले वेडनेसडे को करीब 40 एमएलए, जी हां आप देखो 80 एमएलए हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस के, उसमें से 40 लोगों में इनफैक्ट जिसमें तीन, तीन चार मिनिस्टर्स भी शामिल हैं, उन लोगों ने सोनिया गांधी को लेटर लिख दिया कि जल्द से जल्द यहां पर कांग्रेस पार्टी की लेजिस्लेटिव पार्टी की मीटिंग बुलानी चाहिए। और यही मीटिंग आज होने वाली थी शाम को, लेकिन उस मीटिंग के जस्ट पहले ही यहां पर amrinder singh जी ने अपना रेजिग्नेशन दे दिया। तो ये पूरी कहानी है। आखिरी में एक क्वेश्चन मन में आ रहा होगा कि आगे क्या होगा। देखिए अभी सिर्फ 4-5 महीना बचा है यहां पर punjab के इलेक्शन को, तो मोस्ट प्रोबेबली हो सकता है यहां पर जो खबर आ रही है, जो सुनील जाखड़ हैं उनको यहां पर चीफ मिनिस्टर का पोस्ट दिया जा सकता है। इनफैक्ट उन्होंने ट्वीट भी किया था और कॉन्ग्रेचुलेट किया था rahul gandhi को जिस तरह से उन्होंने हैंडल किया है ये सारी चीजें। तो सुनील जाखड़ हो सकते हैं, जो भी होगा वो आपको पता ही चल जाएगा। लेकिन ये, ये आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो भी सिनेरियो है, जो भी कुछ हुआ वो आपको समझ में आ गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम लेजिस्लेटिव असेंबली की बात कर रहे हैं, जैसे लोकसभा होता है सेंटर में, वैसे ही राज्यों में लेजिस्लेटिव असेंबली होता है। तो मान लो अगर लेजिस्लेटिव असेंबली में कोई भी बिल पेंडिंग है, ध्यान रखिएगा, अगर कोई बिल पेंडिंग है और असेंबली डिसॉल्व हो जाती है तो उस केस में उस बिल का क्या होगा।
चार ऑप्शन है, इसको बताइए कौन सा करेक्ट है। इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ यूपीएससी या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो सिंपली आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आएगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.